नमस्कार भाई और बैनों मेरे यूट्यूब चैनल फरवरिस्पित प्रभासिंग में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि भीसर गर्मी के कारण सभी सरकारी स्कूल प्राइबेट स्कूल बंध कर दिये गए हैं बच्चों को फीसर गर्मी और लू से बचानी के लिए जबकि आगनबारी केंद्रों के बच्चे बहुत ही छोटे होते हैं प्राथमिक पाट साला में पढ़ने वाले बच्चों से भी आगनबारी केंद्र के बच्चे छोटे होते हैं फिर भी बहुत से जिलों में आगनबारी केंदरों की चुटियां नहीं की गई थी, जिसके चलते आगनबारी केंदर बच्चे आही रहे थे, बहुत से आगनबारी केंदर प्राथमिक स्कूलों में चलाए जा रहे हैं, स्कूलों की चुटियां कर दी गई और आगनबारी कें केंद्र की चुट्टी का कोई आदेश नहीं आया हुआ था भीसर गर्मी को देखते हुए मिर्जापुर में भी आंगनबारी केंद्रों की चुट्टियां की गई हैं लेकिन आंगनबारी केंद्र के बच्चों की चुट्टियां की गई हैं आंगनबारी कारिकर्ती जिस तरह से केंद्र पर जाया करती थी उनको वैसे ही जाना है और अपने कारे का निस्पादन जिस तरह से वो कर रही थी उसी तरह से करना है हमारी जिलाधिकारी महोदया ने क्या आदेश दिया है आंगनबाडी केंद्रों के लिए आईए मैं आपको पढ़के सुनाते हूँ कारेले जिलाधिकारी मिरजापुर दिनांक 24 मई 2024 का यह आदेश है बरतमान में जनपत के समस्त प्राथमिक उच्च प्राथमिक बिद्याले दिनांक 25-2024 से दिनांक 15-6-2024 तक ग्रिश्म कालिन उकास के कारण बंद हैं अधिकान सांगनबारी केंद्र प्राथमिक बिद्यालों में संचालित हैं और आंगनबारी केंद्रों पर आने वाले बच्चे प्राथमिक बिद्याली बच्चों से भी छोटे होते हैं वर्तमान में पढ़ रही भीशर गर्मिवा लू को द्रिष्टिकत रखते हुए जनपत मिर्चापुर के आंगनबारी केंद्रों पर आने वाले बच्चों का दिनांक 25-2024 से 15-6-2024 तक आउकास गोसित किया जाता है उक्त गोसित आउकास की आउधी में सभी आंगनबारी कारिकर्त्रियां मिनी आंगनबारी कारिकर्त्रियां उम्शाहिक सहाई काई अपने केंद्र पर निर्धारित समय तक उपस्थित रहकर आंगनबारी केंद्र की अन्य आवश्चक कारिये जैसी ग्रेवर्मन, प्रियंका निरंजन जिलाधिकारी मिर्जापूर प्रियंका निरंजन द्वारा दिया गया है जिस आगनबाडी केंद्रों पर जो बच्चे आ रहे हैं उन बच्चों की छोटिया कर दी गई हैं क्योंकि हो प्राथमिक बिद्याले के बच्चों से भी छोटे होते हैं और भीसर गर्मी वो लू के कारण बच्चों की छोटिया कर दी गई हैं लेकिन आंगनबाडी केंद्र पर आंगनबाडी कारी करती, मिनी आंगनबाडी कारी करती, सहाई काएं, निर्धारित समय से उपस्थित होकर अपने आंगनबाडी कारियों का निस्पादन सही तरीके से करेंगी, जैसे की पुष्टाहर का वित्रड, पुष्टर ट्रेकर, एप फिडिंग, टिका करर, शामुदाइक गतिविधिया, ग्रे भ्रमर, आदि जो सासे की अकार्य को किया जाना है, उसका निश्पादन वो पुरुवत करेंगे अमीद करती हूँ, यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, और हाँ भाई और बेहनों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, हमारी और आगनबारी बेहनों को इसका फायदा हो सके, इसके लिए सेयर जरूर करिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, अब अब देवरानात की क्रिपा आप सब पर बनी रहे, नमस्कार